सुबह की भागदौड़ में और बिजी रूटीन में भी हम सोचते हैं कि हम अपनों के लिए कुछ ऐसा Lunchbox रेडी करें जो टेस्टी भी हो, हेल्दी भी हो और झट से बन जाए। तो ऐसी ही इंस्टेंट रेसिपीज़ आज मैं अपनी बेटी के Lunchbox में पैक कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ आटे के मीठे चिल्ले। ये झट से बनने वाली सुपर टेस्टी रेसिपी है जो बच्चे बहुत ही खुश होकर खाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया है और कुछ ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ मिक्सी जार में, जैसे काजू, बादाम, पिस्ता। इनका एक फाइन पाउडर बना लिया है मैंने इस तरह से और अब ये आटे में मिक्स कर रही हूँ। अब हम गुड़ और पानी का एक सिरप रेडी कर लेंगे, जिसके लिए मैंने पैन में एक कप पानी लिया है और उसके बॉईल होते ही दो चम्मच जैगरी पाउडर डाल रही हूँ मैं। जैगरी पाउडर के घुलते ही आप फ्लेम ऑफ कर दीजिए। जैगरी पाउडर की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इस सिरप को मैं इस आटे में मिक्स कर रही हूँ और इसे विस्कर की हेल्प से अच्छे से हम विस्क कर लेंगे। और जिस तरह से डोसे का बैटर होता है ना, बिल्कुल वैसा ही हम बैटर इसका रेडी कर लेंगे। आप इसे अच्छे से विस्क कर लीजिए ताकि इसमें कोई भी लम्स, गिटलियाँ ना रहें। ये देखिए बैटर बिल्कुल रेडी है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। एक मैंने तवा लिया है, उसको अच्छे से ग्रीस कर रही हूँ और छोटे-छोटे पैनकेक्स बनाए हैं क्योंकि ये मैं अपनी बेटी को पैक करके दूंगी तो मुझे अच्छा लगता है कि छोटे-छोटे साइज़ हों जिसको वो देख के खुश भी होती है और खुश होकर खाती भी है। फ्लिप करके आप दोनों तरफ से इसे कुक कर लें। देखिए कितना प्यारा गोल्डन कलर आया है इनका। दोनों तरफ से इनका कलर कितना प्यारा लग रहा है। तो हमारे मीठे चिल्ले या फिर मीठे पैनकेक बनके बिल्कुल रेडी हैं। इन्हें सर्व कर लेते हैं। ये देखिए पैनकेक्स आर रेडी। तो चलिए अब कुछ नमकीन भी हो जाए। तो सबसे पहले मैंने दो आलू लिए हैं, इन्हें अच्छे से वॉश करके मैंने पील कर लिया है। ये instant potato chips recipe बहुत ही मज़ेदार है क्योंकि आप इसे अपने बच्चों के Lunchbox में दे सकते हैं या शाम की चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं।
अब मैं इन्हें स्लाइस कर रही हूँ एक वेजिटेबल स्लाइसर की हेल्प से। आप इन्हें नाइफ से भी पतला पतला स्लाइस कर सकते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया ये स्लाइस हुए हैं। पैन को ग्रीस करने के बाद ये स्लाइस्ड पटेटो जो है आप इनमें डाल दीजिए। थोड़ी देर बाद इन्हें फ्लिप कर लीजिए। कोशिश करिए एक एक को आप फ्लिप कर लें और फिर इन्हें कवर करके दो मिनट के लिए कुक होने के लिए रख दीजिए। आइए अब चेक कर लेते हैं। देखिए दोनों तरफ से ये अच्छे से कुक हो चुके हैं और क्रिस्पी भी हो गए हैं। इस टाइम पर मैं बारीक कटा हुआ लहसुन डाल रही हूँ, थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ और थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा नमक और थोड़े सी मिक्स हर्ब्स, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। ये जो लहसुन मैंने डाला है ना, इससे इन potato chips का फ्लेवर बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए कितना बढ़िया कलर इन चिप्स का लग रहा है और ये सुपर क्रिस्पी भी बन चुके हैं। अब इन्हें गार्निश कर लेते हैं बारीक कटे हुए धनिए से। तो देखिए फटाफट बन गए ना Instant Potato chips. तो चलिए अब Lunchbox पैक कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने ये एप्पल दिया है फ्रूट में और ये potato chips पैक कर दिए हैं। और अब फटाफट से मीठे चिल्ले भी पैक कर लेते हैं। देखिए लग रहा है ना सुपर टेस्टी और सुपर हेल्दी हमारा Lunchbox. आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care and bye bye.